ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी ख़बर तहकिकात हकिकत सहारनपूर चात्र संगर्ष समिती के धरने को चलते हुए आज दिन हो चके हैं और अभी भी चात्र संगर्ष समिती अध्यक्ष डॉक्टर संजीव दुर्जन के नेत्रित्व में चात्रों के हित के लिए धारना जारी है हकीकत नगर स्थित धरना स्थल पर अनिस चितकाली इंधरने में आज महिला अधिकार मंच की राष्ट्रिय अध्यक्ष पुनी ता गौतम अन्य पदाधिकारी तथा रिपब्लिकन पार्टी ओफ इंडिया की प्रदेश अध्यक्ष अधिकार करताओं ने चात्र संगर्ष स समिती के कंधे से कंधा मिला कर इस आंदोलन में साथ रहेंगे जन ने कहा कि आज चात्र संगर्ष समिती को महिला अधिकार मंच तथा रिपब्लिकन पार्टी ओफ इंडिया का समर्थन मिला हम इनका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं तथा हम अनुसूचित जाती के बच् अधिकार मंच राष्ट्री अध्यक्ष पुनीता घौतम, रिपब्लिकन पार्टी ओफ इंडिया प्रदेश अध्यक्ष, युवजन के जिला अध्यक्ष अमित गुर्जर, पूर्व चात्र संग अध्यक्ष अर्जुन पंडित, वासल तुमर, अमित खारी, अनुज अधि मौजूद रहे हमें सडकों पर भी उतरना पड़ा, तो हम उतरेंगे और अपना अधिकार लेकर रहें, जासंगर समीती का आज धरने का छटा दिन है, सभी साती लोग लगातार धरने को समर्थन कर रहे हैं, और आज हमारे समर्थन में महिला अधिकार मंच की राष्टे अध्यक्ष पुनि इस महासचीव और इनकी पूरी टीम ने हमें समर्थन दिया है, चुके ये लड़ाई हमारी नहीं है, ये लड़ाई पूरे समाज की है, पूरे भारत की है, पूरे उत्तर प्रदेश की लड़ाई है, चुके छात्रों का भविश्य आज सरकार ने खराब कर दिया, और इस अ दा देना चाहता हूँ, डाक्टर बाबा साहब अंबेड करने, कांस्ट्यूसन के अकूरिंग जो हमें अमिट्मेंट में अधिकार दिये हैं, प्रदेश सरकार ने वो अमिट्मेंट के समिधान के अनुसार, उनका हनन करने का जो काम किया है, या तो होस में आ जाओ, नहीं इन अधिकारों को हम लेना भी जानते हैं, जिस परकार से आप लोगों की सरकार बनवाई प्रदेश में, उसे हम अठाने का काम भी करेंगे